Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज बनाएंगे इस पैटर्न में doormat, जो कि ना ही बुनाई करना है, ना ही हमें चोटी बनाना है और ना ही क्रोशिए की ज़रूरत है, ना ही हमें फ्रिल बनाना है, बिल्कुल नए तरीके से। तो यहाँ पर मैंने प्लाजो लिया है, वुलन प्लाजो, और इसका कलर थोड़ा सा फेड हो गया है, इसीलिए मैं इसका doormat बना रही हूँ। और ये जो है ना बिल्कुल बहुत ही सॉफ्ट है, तो इस हमारा जो doormat बनेगा बहुत ही प्यारा बनेगा, मतलब सॉफ्ट भी बनेगा।
तो इसे फ्लैट भी
बिछा लेंगे और फ्लैट बिछाने के बाद दोनों लेग वाले पोर्शन को कट कर लेना है। अब इसे भी कट करके हम अच्छे से फ्लैट कर लेंगे और जितना पॉसिबल हो सकेगा हम एक रेक्टेंगल पीस निकाल लेंगे, क्योंकि तिरछा है थोड़ा सा कपड़ा, तो दोनों पीसेस में एक बराबर से हम रेक्टेंगल पीस निकाल लेंगे। दोनों को बराबर कर लीजिए। तो यहाँ पर जो मेरा रेक्टेंगल पीस निकलेगा वो निकलेगा 22 बाई 14 इंच का। लेंथ 22 इंच है और विड्थ इसकी 14 इंच है। तो इस तरीके से ये doormat का हमारा निकल चुका है। ये मेरे पास पुराना टॉप रखा है मेरा, तो इसके जो पीछे वाला पोर्शन है ना, इसे मैं कट कर लूँगी। दो लेयर इसकी निकाल लेते हैं। तो इसके अंदर लाइनिंग लगी है और ऊपर जो नेट वाला कपड़ा है ये भी बहुत सॉफ्ट है। यहाँ पर मैंने पैंट का कपड़ा लिया है, आप पुरानी बेडशीट या पर्दे का कपड़ा ले सकते हो। अभी देखिए कोई मेजरमेंट नहीं है, सिर्फ ऐसे ही रख लिया है मैंने। ये थ्री लेयर हो चुकी है, ऊपर से टू लेयर और, तो टोटल हमारी फाइव लेयर हो जाएगी। ये देखिए पूरी फाइव लेयर हो चुकी है। अब जितना भी एक्स्ट्रा है उसे कट करना है, इससे पहले हम पिन अप कर लेंगे ताकि ये हिले ना। जो भी एक्स्ट्रा होगा उसे हम कट कर लेंगे। और जो जो भी गद्दी वगैरह बनाते हैं ना, फ्लोर सोफ़ा बनाते हैं या चेयर की गद्दी, उसमें फिलिंग के काम आ जाएगी। तो कतरनों को भी नहीं फेंकना है। जितना भी एक्स्ट्रा है उसे कट कर देना है। और चारों तरफ से मैंने सिलाई लगा ली है और मैं ये पैटर्न बना रही हूँ राउंड में। आप चाहो तो तिरछी लाइनें सीधी सीधी खींच सकते हो या फिर लेंथ वाइज सीधी लाइनें ड्रॉ कर सकते हो। और जो ये डिस्टेंस रखा है मैंने, ये वन इंच रखना है, अभी थोड़ा ज़्यादा है। सिलाई लगाने के बाद मुझे जब ज़्यादा लगेगा तो मैं बीच से भी इस पर सिलाई लगा लूँगी। तो ये डिस्टेंस बहुत ज़्यादा नहीं रखना है, हमें वन इंच का रखना है। जो ये पैटर्न बनाया है मैंने राउंड में, इसका डिस्टेंस हमें वन इंच रखना है। तो सिंपल है, बस हमें सिलाई यहाँ लगाते जाना है। अब इसी तरीके से पैटर्न को रिपीट करना है और लास्ट तक हमें इसी पैटर्न में सिलाई लगा लेना है राउंड में। तो देखिए पूरे पर मैंने सिलाई लगा ली है। अभी मुझे थोड़ा सा डिस्टेंस ज़्यादा लग रहा है इसमें, ये 1.5 इंच के करीब है। आप वन इंच से ज़्यादा मत रखिएगा। तो बीच बीच में मैं सिलाइयाँ और लगा लूँगी ताकि इसके बीच का डिस्टेंस कम हो जाए, जो राउंड में मैंने पैटर्न बनाया था। अब साइडों से मैं सिलाई को खोल लूँगी। जो चारों साइड सिलाई लगाई थी इसको खोल लेना है, क्योंकि अब हमारी पकड़ बन चुकी है जो बीच में पैटर्न बनाया था। देखिए पैटर्न का डिस्टेंस जो है कम हो चुका है। वन वन इंच का डिस्टेंस रखना है लगभग, इससे ज़्यादा मत रखिएगा, इससे कम मत रखिएगा, वरना अपनी कैंची जो है आपकी इसके अंदर नहीं जा पाएगी।
तो अभी कैंची से कट करने का पैटर्न बनाना है, इसलिए हमें वन इंच का डिस्टेंस रखना, वन इंच बिल्कुल परफेक्ट है। अब इस तरीके से हमें कपड़े को कट करना है ऊपर वाली लेयर को।
तो ये पूरे
पूरे फाइव लेयर हैं, आप ऊपर से थ्री लेयर कट कर सकते हो। नीचे बेस हमारा स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी मजबूत है, पैंट का कपड़ा लिया है तो ऊपर से थ्री लेयर आप कट कर सकते हो या टू लेयर भी कट कर सकते हो। तो टू लेयर हमारी प्लाजो की है और थ्री लेयर कट करोगे तो वो जो टी शर्ट ली थी वाइट वाली वो आ जाएगी हमारी। तो इस तरीके से हमें कट कर लेना है। तो कैंची बहुत शार्प होनी चाहिए। तो इस तरीके से देखिए आपका जो है कटिंग पैटर्न बनता जाएगा। तो फ्रिल नहीं बनाना है और फ्रिल बनाने में टाइम भी बहुत लगता है। कपड़ा हमारा लिमिटेड ही है, जो भी फ्लैट में बनाया फ्रिल बनाने में कपड़ा भी ज़्यादा लगता है। बिल्कुल फ्रिल वाला ही लुक आ जाएगा इसमें। तो इस तरीके से कट कर लीजिए। सिर्फ बहुत ध्यान से करिएगा, नीचे वाला बेस नहीं कटना चाहिए और ऊपर से हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। तो ये तो स्टार्टिंग के मैंने तीन कट कर लिए हैं, तीन लाइनों को मैं बीच से कट करके दिखाती हूँ आपको कैसे कट करना। देखिए ये स्पेस बना है, स्पेस इसलिए बन चुका है क्योंकि मैंने चारों साइड से सिलाइयाँ खोल ली हैं। तो सिलाइयाँ जब आप चारों साइड से खोल लोगे तो स्पेस बन जाएगा और इस तरीके से बिल्कुल ध्यान से कट करिएगा, आपका धागा नहीं कटना चाहिए साइड से और नीचे जो बेस है हमारा वो नहीं कटना चाहिए। तो जब आप इस तरीके से बनाते हो ना, बिल्कुल फ्रिल वाला लुक आता है। फ्रिल बनाने में थोड़ा टाइम भी लग जाता है, पर इससे बिल्कुल टाइम नहीं लगता और 10 मिनट में आपका doormat बन के तैयार हो जाएगा। देखिए दोनों साइड हमारा ये धागा जो है ना, स्टिचिंग जो दिखाई दे रही है, बीच वाला कपड़ा कटना चाहिए, सिलाई नहीं कटना चाहिए, बस इसका ध्यान रखना है आपको। बाकी आप किसी भी पैटर्न में इस doormat को बना सकते हो। देखिए मैंने पूरे doormat में कटिंग कर ली है और यकीन मानिए ये बहुत खूबसूरत लग रहा है। थोड़ा कॉम्बिनेशन भी ऐसा लिया है, नीचे वाइट लिया है ताकि जो प्लाजो में हमारे स्टार बने हैं उससे मिक्स हो जाए, मिक्स मैच करें अच्छे से। और चारों तरफ आप सिलाई लगा लीजिए। आप सिलाई लगाने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा है उसे हम कट कर लेंगे। तो प्लाजो का जो ऊपर वाला पोर्शन था, कमर वाला हिस्सा, वहाँ से मैंने पट्टियाँ निकाली हैं 2.5 इंच की। उल्टे साइड से हमें लगाना है doormat में पट्टी को, मतलब फिनिशिंग के लिए जो बॉर्डर लगा रहे हैं, पट्टी की सीधी साइड नीचे की तरफ है और कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड कर लिया है। सिंगल फुट का गैप लेते पूरे पर सिलाई लगा लेंगे। नीचे आएंगे तो एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे, थोड़ा सा छोड़ देंगे अंदर की तरफ फोल्ड करने के लिए। मैंने सिलाई लगा ली। अब इसको पलट लेंगे और टू फोल्ड करके पूरे पर सिलाई लगा लेंगे। तो जो इसका ये बॉर्डर बन रहा है ना, ये बिल्कुल रेडीमेड जैसे आते हैं doormat, बिल्कुल वैसा ही लुक दे रहा है, क्योंकि जो हमारी प्लाजो है ना, ये सॉफ्ट है, जो जो बिल्कुल ब्लैंकेट के जो मटेरियल होते हैं ना, बिल्कुल उसी के होते हैं ये सॉफ्ट। तो ये देखिए हमारा बॉर्डर बन चुका है। तो एक साइड तो मैंने फिनिश कर दिया है, back side front side side बिल्कुल फिनिशिंग से लगा है, लग चुका है।
तो एक साइड हमारा बॉर्डर
दूसरे साइड देखिए कैसे लगाना है, सेम तरीका रखिएगा, फोल्ड कर लीजिएगा, पट्टी की सीधी साइड नीचे की तरफ रहेगी और एक साइड हमारी लग चुकी है फ्रिल सॉरी बॉर्डर, तो दूसरे साइड भी हमें ऐसे फोल्ड कर लेना है और डबल फोल्ड करते ऊपर की तरफ पूरे पर सिलाई लगा लेना है। तो ये हमारा बॉर्डर बन जाएगा। तो जैसे दो साइड मैंने स्टिच किया है, सेम तरीके से दो साइड और स्टिच कर लेंगे तो हमारा ये doormat कंप्लीट हो जाएगा।
तो देखिए इधर भी हमारा बॉर्डर लग चुका है। तो चारों साइड से हमारा बॉर्डर लगा लेना है। बहुत ही प्यारा हमारा doormat बन के तैयार हुआ है, बहुत सॉफ्ट है और ये यकीन माने बहुत प्यारा है। बहुत कम टाइम में और बहुत कम कपड़ों में ये हमारा बन के रेडी हो चुका है। ये देखिए थिकनेस काफ़ी अच्छी है और इसको आप और भी थिक कर सकते हो। कोई पुरानी टॉवेल है आपके पास, आप बैक साइड पे उसको लगा सकते हो, स्लिप भी नहीं करेगा और भी फ्लफ़ी हो जाएगा, मतलब गुदगुदा सा हो जाएगा। पर मेरे लिए इतना अच्छा है क्योंकि ये बिल्कुल भी स्लिप नहीं करेगा, पैंट का कपड़ा है और बहुत चिकना भी नहीं है और बिल्कुल फ्रिल वाला लुक आया है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो देखिए बिना किसी झंझट के, बिना बुनाई किए, बिना चोटी बनाए और बिना क्रोशिए के कितना प्यारा हमारा सॉफ्ट सा ये doormat बन के तैयार हो चुका है। जितने भी आपके पास ऐसे कपड़े हैं होजरी टाइप के जिसमें धागे रेशे नहीं निकलते हैं, आप उनसे ऐसे doormat बना सकते हो। देखिए फ्रिल नहीं बनाया, फ्रिल बनाने में कपड़ा भी ज़्यादा लगता है, टाइम भी ज़्यादा लगता है, पर पूरा लुक हमारा फ्रिल वाला ही आ रहा है और ये यकीन माने बहुत खूबसूरत है और वॉशेबल भी है। I hope मेरा आज का इस सिंपल सा आइडिया आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thank you.